गोटेगाउं विधानसभा के चिर्चिता ग्राम में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष एवं गोटेगाउं विधायक एनपी प्रजापती ने किया सड़क का भूमी पूजन जी हाँ लंबे समय से ग्रामीडों की मांग चल रही थी कि उन्हें आने जाने में समस्या होती है और यदि कोई बिमार पढ़ जाता है तो चार पहिया बाहन ले जाने में भी समस्या का सामना करना पड़ता है ग्रामीडों की मांग पर गोटेगाउं विधायक एनपी प्रजापती ने 15 किलोमीटर की सडक निर्माण के कार का भूमी पूजन किया और ग्रामीडों को सडक की सौगात दी कारक्रम में महामंडिलेश्वर अगनी अखाडे से रामकृष्ण नंदन भी ग्राम चिर्चिता पहुँचे जहां पूर्व विधानसभा अध्यक्ष ने उनकी चरण पादुका का पूजन किया और गोविंद दुवे के साथ उपस्थित सभी ग्रामीडों ने भी महाराज जी का आशिरवाद लिया वही महाराज जी ने सडक निर्मार पर सभी को शुभासीज दिया आपको बता दें कि ये सडक साकल रोट से बेल खेडी मैन रोट को मिलाएगी इसके बीच से में छीतापर, चिर्चिटा, बमहनी, घाट पिंडरई, कापर खेडा, बोचार, मगरथा, बेल खेडी इन सभी ग्रामों को मुख्य मार्ग से मिलाएगी जिससे ग्रामीडों को बरसात में भी कोई समस्य नहीं होगी वही कारक्रम में सभी ग्रामों की ग्रामीड उपस्थित रहे ये पंद्रा किलो मीटर की रोड, साकल, बगेरा, बमनी, चिर्चिटा, मगरदा तक होटी ये पहुचेगी और ये अभी लगभग आठ करोड तीन लाग की सड़क है जो भी सड़कता नापतोल होता है, तदनुसार ही सड़क बनती है आप ताकालिक कोई बात करो, तो ये वो थोड़ीना बात है कि जो चीज निर्धारत है, उसको छोड़के कोई दूसी चीज बनने रहे जो अभी बात आए, जो निर्धारत कोई है वही बनेगी अब इन सड़कों के गाओं के उन अच्छे वजनदार लोगों की जवाबदारी है अगर सड़क बनाने में कहीं जमीन की दिक्कते आ रही हों दांसों की दिक्कते आ रही हों, परियाप्त चोड़ाई की सड़क बने, वहां दिक्कत आ रही है तो यहां के गाओं के वो प्रबुद्दजन, वो वजनदार लोगों की भी जवाबदारी अपने हो गई है कि वो अपने अपने गाओं में इस सड़क को मजबूती से बनाएं, क्योंकि सड़क उन्ही के लिए हैं, उनके गाओं के लोगों के लिए हैं, माताओं बेहनों के लिए हैं, बच्चों के लिए हैं, बुजर्गों के लिए हैं, बीमारों के लिए हैं, तो मेरी तरब से प् चाहते हैं